हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar education. यदि आप आपके हाथ पैर नम होते हैं, सुन्न होते हैं, ठंडे पड़ जाते हैं, आपको दर्द होता है, स्टिफनेस आती है और एक समय के बाद जब आप मूव करते हो तो आपको tingling या स्टिफनेस या मतलब परेशानी होती है, तो ये फिर वीडियो आपके लिए, आप इस वीडियो को देखें, अंडरस्टैंड करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें। आ, हाथ पैरों की numbness बहुत कॉमन प्रॉब्लम है लोगों में। क्लिनिकल प्रेजेंटेशन में हम देखते हैं कि क्लिनिक में लोग आते हैं तो वो हाथ पैर सुन्न हो जाते हैं, दर्द होता है और हाथ पैर काम नहीं करते, अकड़न होती है, इस तरह के क्लिनिकल सिम्टम्स के साथ वो प्रेजेंट करते हैं। तो सबसे पहले हम ये समझेंगे कि इसका क्या कॉज होता है। जनरली देखा ये गया है कि एक एजिंग के बाद लोगों को डिजनरेटिव neuropathy, मतलब नर्व्स का, मसल्स का वीक होना, इसको आप समझ सकते हैं। ब्लड फ्लो का बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में कम होना, ये आप एक इसको एक रीज़न समझ सकते हैं। दूसरा फिर देखा जाता है कि कुछ यंग लोगों में भी आजकल प्रॉब्लम्स आ रही हैं कि या तो उनको पेन होता है या tingling होती है या स्टिफनेस होती है। तो इसके पीछे जो क्लिनिकल कॉज है यदि हम उनको देखें तो एजिंग एक रीज़न हो सकता है और हाइपोथायरॉयडिज्म मतलब थायरोक्सिन सोडियम हार्मोन्स की डेफिशिएंसी एक रीज़न हो सकता है। ब्लड शुगर यानी डायबिटिक यदि आप हैं और आपका यदि शुगर लेवल अच्छे से कंट्रोल नहीं है तो नर्व्स की मोटिलिटी को वो डायरेक्टली प्रभावित करता है और ब्लड के सर्कुलेशन को प्रभावित कर करता है, आपके जो नर्व्स हैं वो वीक हो जाते हैं, तो वो भी एक कारण है। फिर blood pressure, high blood pressure भी इसका एक कॉज है और लो ब्लड pressure, सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम लो ब्लड pressure में होती है स्टिफनेस की और टायर्डनेस की और थकान की, बट high blood pressure में भी हो सकती है, बट वो बहुत रेयर है। दूसरा फिर यदि आपको कोई न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम है, लाइक आपको डिप्रेशन है या आपको माइग्रेन है या फिर आपको कोई चोट लग गई है हेड के लेवल पे, कोई नर्व्स आपका डैमेज हो गया है या कोई पर्टिकुलर स्पाइनल रीजन में यदि आपको कोई इंजरी हुई है, जो आपका सी रीजन है और जो एल रीजन है यानी सर्वाइकल रीजन मतलब आपके स्पाइनल पूरा नेक का रीजन जो है, यदि उधर आपको स्टिफनेस है, सर्वाइकल है, आपकी नर्व्स में यदि स्टिफनेस आ गई है या वो बल्ज हो गई है, सर्कुलेशन कम हो गया है, ऐसे ही फिर आपका लोअर स्पाइन रीजन है जिसमें एक साइटिका नर्व वाली बात भी है, उसमें भी कई बार देखा जाता है कि लेग के टुवार्ड्स रेडिएशन देखा जाता है, numbness देखी जाती है। तो ये सब रीज़न हो सकते हैं। और इसको अब मैनेज करने का सबसे अच्छा तरीका यही है प्रिवेंशन का और मैनेजमेंट का कि लंबे समय तक एक पोस्चर में ना रहें, मस्कुलर एक्सरसाइज करें। मस्कुलर एक्सरसाइज से मेरा सीधा सा मतलब है कि आप जितने भी आपके जॉइंट्स हैं उसको clockwise anti clockwise rotate करें, फॉरवर्ड बैकवर्ड रोटेशन करें, या फिर योग साइंस में एक इसके लिए प्रॉपर एक्सरसाइज है जिसको हम सूक्ष्म व्यायाम कहते हैं, यानी हर आप जॉइंट्स की मूवमेंट एक्सरसाइज कर लें तो उससे आपको बहुत बड़े फ़ायदे होंगे। आपका ब्लड का सर्कुलेशन बहुत अच्छा होगा जॉइंट के लेवल पे, हाथ पैर के लेवल पे, और आपकी जो numbness है, जो आपके टायर्डनेस है, जो आपका थकान है हाथ पैरों की, या जो आपको दर्द होता है वो कम भी हो जाएगा। मेक ए नोट्स, लंबे समय तक एक पॉस्चर में ना रहें। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट मैट्रिक्स, मतलब जो सोने वाला गद्दा है वो बहुत ज़्यादा मतलब सॉफ्ट ना हो, आपके जो जिस चेयर पे आप बैठते हैं बहुत सॉफ्ट ना हो। स्पाइन रीजन को, यानी आप बैक को सीधा रखें, सी रीजन को सीधा रखें। यदि आप थक जाते हैं तो आप लेट जाएं, बट ज़्यादा लंबे समय तक झुक के काम ना करें, उससे भी आपको प्रॉब्लम होती है। फिर आप अपने जो क्लिनिकल पैरामीटर हैं उनको चेक करें, और यदि आपको कोई डेफिशिएंसी है like vitamin D, vitamin B twelve, तो वो आप और मिनरल्स, मिनरल्स में इंपॉर्टेंट मैग्नीशियम और जिंक है, दोनों मिनरल्स भी डायरेक्टली रोल प्ले करते हैं। तो आप विटामिन डी, बी ट्वेल्व और जो आपका जिंक है और मिनरल्स हैं वो फूड से लें। फूड में आप अखरोट, बादाम शामिल करें, प्लस आप जो मिर्च है, पहाड़ी जो बड़ी वाली मिर्च होती है, उसको आप शामिल कर सकते हैं। प्लस उसके साथ साथ विटामिन डी के लिए आप सैचेट ले सकते हैं कैल्सीरॉल, और विटामिन बी ट्वेल्व के लिए Neurobion plus type medicine you can take for support. एक से तीन महीने तक आप ये ले सकते हैं, क्योंकि कई बार देखा जाता है कि डेफिशिएंसी यदि बहुत ज़्यादा होती है तो नेचुरल जो सोर्सेज हैं वो इमीडिएटली उसको पूरा नहीं कर पाते हैं। और प्रॉपर एक अच्छी नींद लें और रेगुलर एक्सरसाइज ज़रूर करें, और कुछ ना कर पाएँ तो डेली बेसिस आप वॉकिंग करें, प्राणायाम, मेडिटेशन करें, दैट इज़ डायरेक्टली हेल्पफुल. तो इस तरह से आप अपने बॉडी के हाथ पैरों के numbness को डील कर सकते हैं और आप कम्प्लीटली ठीक भी हो जाएंगे। So that is a finally prevention and the treatment, but you just take care your numbness of hand and आपके हाथ पैरों में यदि और दूसरे रीजन में भी होती है, क्योंकि यदि ये लंबे समय तक रहती है तो फिर दैट पर्टिकुलर एरिया उसकी मोबिलिटी बहुत कम हो जाएगी और कई बार टिश्यू और नर्व्स के डैमेज होने का रिस्क भी डेवलप होता है। और यदि फिर भी प्रॉब्लम बनी रहती है तो आप कंसर्न फिजिशियन से मिलें, फिर टेस्ट कराएं और फिर उसका इलाज लें। Thank you very much and take care yourself.